To electrical department. सभी Diploma स्टूडेंट्स के लिए बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है Aditya Birla group company join करने का। Aditya Birla group की तरफ से Diploma इंजीनियर की वैकेंसी के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और इसमें जो आपका पोजीशन होगा Diploma ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए वैकेंसी है, जिसमें Diploma के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। कोई कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब नहीं है, परमानेंट जॉब वैकेंसी निकाली गई है। सैलरी की बात करें तो आपको 4.8 लाख पर एनम का CTC देखने को मिल जाएगा। आपका जो जॉब लोकेशन होगा महाराष्ट्र में आपको जॉब लोकेशन देखने को मिलेगा। इस वैकेंसी की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपका Online Interview के माध्यम से सिलेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, इन सभी के बारे में डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना और आप लोग इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए ताकि ये अपॉर्चुनिटी सभी स्टूडेंट ग्रैब कर सकें। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो वैकेंसी निकाली गई है, कंपनी का नाम है Aditya Birla group और ये वैकेंसी का नोटिफिकेशन जो है Aditya Birla group के ऑफिशियल साइट पर, साथ ही साथ Aditya Birla group के एचआर की तरफ से लिंक्डइन पर भी ये वैकेंसी पोस्ट की गई है। आपको इसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप चेक कर सकते हैं। तो यहां पर देख सकते हैं अभी हम Aditya Birla group की ऑफिशियल साइट पर हैं। आप इसके करियर सेक्शन पेज में जाएंगे तो यहाँ पर आपको दो वैकेंसी जो है वो देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं जो आपका इसमें पोजीशन होगा Diploma इंजीनियर की पोजीशन के लिए वैकेंसी है और जो अभी वैकेंसी निकाली गई है Aditya Birla group की डिवीजन है, पेंट मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट में अभी वैकेंसी निकाली गई है। और इसमें देख सकते हैं जो आपका यूनिट होगा पेंट्स महाड़ यूनिट जो कि महाराष्ट्र में है, यानी कि आपका जो जॉब लोकेशन होगा वो महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा। बम्पर भर्ती का नोटिफिकेशन यहाँ पर देख सकते हैं, टोटल 40 वैकेंसी, 40 वैकेंसी निकाली गई है और काफ़ी अच्छी नंबर ऑफ वैकेंसी है, जिसमें Diploma के फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस कितना, मिनिमम 1 ईयर का, तब भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया है, यानी कि अगर आप कंपनी में सिलेक्ट होंगे तो आपका क्या जॉब रोल होगा और क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको देखने को मिलेगा। ये चीज़ें आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा ताकि आप अपना रिज्यूम बनाने, रिज्यूम एक अच्छा रिज्यूम बना पाएँ और ये चीज़ इनमें से जो स्किल्स है वो स्किल्स आप लोग ऐड करेंगे तो आपके प्रोफाइल का शॉर्टलिस्ट होने का ज़्यादा चांस होगा। ठीक है, इसमें बात करते हैं जो Diploma इंजीनियर की पोजीशन है, इसमें आपको कितना सैलरी मिलेगा। तो सैलरी की बात करें तो इसमें जो सैलरी आपको मिलेगा 4.8 लाख पर एनम का आपको CTC देखने को मिल जाएगा। ठीक है, ये सैलरी जो है वो मिनिमम 1 ईयर एक्सपीरियंस के लिए है। अगर आप फ्रेशर हैं तो आपको इसमें 3.8 लाख पर एनम का आपको CTC देखने को मिलेगा। बात करें कौन-कौन से ब्रांच के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, तो पेंट्स डिवीजन में वैकेंसी है तो Diploma के ऑलमोस्ट ऑल ब्रांच के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ब्रांच मेंशन नहीं किया गया है, केवल Diploma इंजीनियर मेंशन किया गया है, तो Diploma के सभी ब्रांच के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपको बता दें पेंट्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो वहाँ पर लाइक केमिकल ब्रांच हो गया, उससे रिलेटेड जो ब्रांच होते हैं उनको ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगा। बाकी यहाँ पर सभी के लिए वैकेंसी है। डायरेक्ट बात करते हैं इसमें अप्लाई कैसे करना है, तो यहाँ पर देख सकते हैं नीचे आपको दिख रहा है अप्लाई नाउ का बटन। इस बटन पर क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट अप्लाई लिंक वाले पेज पर पहुंच जाएंगे। चलिए आपको हम अप्लाई करके इसमें दिखा देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं हमने अप्लाई लिंक पर क्लिक कर दिया है। अप्लाई लिंक पर क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने पेज ओपन होकर आ जाएगा।
You are applying for diploma engineer paints manufacturing Mahad Maharashtra, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल अपना फिल करना है। यहाँ पर आपको अपना नाम फिल करना है, जो आपका नाम होना चाहिए वो Diploma के मार्कशीट में, सर्टिफिकेट में जो है वही नाम होना चाहिए। First name, middle name, last name आपको फिल करना है। इसके बाद आपका जेंडर कौन सा है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आप फिल करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे तो आपको अपना ईमेल आईडी, ईमेल आईडी सबसे इंपॉर्टेंट होता है। जब भी आप ईमेल आईडी फिल करें तो बिल्कुल सही से फिल करें, क्योंकि आगे के प्रोसेस के लिए जो नोटिफिकेशन आएगा वो आपके ईमेल आईडी पर ही आएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस है आपका, आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद करेंट सिटी, पिन कोड, ठीक है। इसके बाद कौन सी कंपनी, कंपनी की बात करें तो जिस कंपनी में आप मिनिमम वन ईयर वर्क किए हैं वो यहाँ पर फिल करेंगे। अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर एन ए टाइप कर सकते हैं, ठीक है, एन ए टाइप कर सकते हैं। प्रोफेशनल डिटेल की बात करें तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस इसमें क्योंकि रिक्वायर्ड है, लेकिन फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जब आप आएंगे यहाँ पर देख सकते हैं टोटल एक्सपीरियंस में आपको दिख जाएगा। तो अगर आप फ्रेशर हैं तो जीरो पर क्लिक करेंगे, और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है one year, two year, three year, तो जो भी आपके पास एक्सपीरियंस है उस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। फंक्शनल एरिया में जो फ्रेशर स्टूडेंट है वो मैन्युफैक्चरिंग पर क्लिक करके अप्लाई कर देंगे, और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो किस फील्ड में आपके पास एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर आपको भरना होगा। देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है फंक्शनल एरिया, किस डिपार्टमेंट में आपने वर्क कर रखा है, मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट है, लीगल है, माइनिंग है, ठीक है। अगर आपका इनमें से कोई भी नहीं है तो आप यहाँ पर अदर पर क्लिक करेंगे, ठीक है। फंक्शनल एरिया का मतलब यही है कि आपका जो वर्क था वो किस डिपार्टमेंट में था। टोटल एक्सपीरियंस की बात करें तो आपने सिक्स मंथ का भी आपके पास एक्सपीरियंस है, जो भी एक्सपीरियंस है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे, ठीक है। जैसे अगर आपके पास सिक्स मंथ का एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर ईयर में आप जीरो फिल करेंगे और मंथ में आप सिक्स डाल देंगे। इसके बाद अगर उस कंपनी में वर्क कर रहे हैं तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पर क्लिक करेंगे। और आपकी हाईएस्ट डिग्री क्या है, मतलब Diploma के बाद आपने बीई बी टेक किया है या फिर केवल Diploma किया है, वो यहाँ पर आप फिल करेंगे Diploma. और किस कॉलेज या यूनिवर्सिटी से किया है आपने, आपको वो फिल करना है। एंड डेट की बात करें तो आपका Diploma या डिग्री मतलब जो आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो कब एंड हुआ था, ठीक है। जैसे Diploma आपने 2023 में पास आउट है, 24 में पास आउट है, तो जुलाई में लगभग कंप्लीट हो जाता है, तो आप वहाँ, आपको वहाँ पर वो डेट डाल देना है। स्किल की बात करें तो आप लोग स्किल थोड़ा ध्यान से देख के डालिएगा। जॉब एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी जो दिया है उसको आप लोग अच्छे से पढ़िएगा। बाकी आप diploma to career Telegram channel join किए होंगे तो वहाँ पर एक, एक थोड़ा सा आपको मैसेज डाल देंगे कि किस टाइप से आपको स्किल्स वहाँ पर डालना होगा, ठीक है। लाइक आपके पास जो स्किल है कामा दे, कामा देकर, जैसे आपके पास जैसे कम्युनिकेशन स्किल है तो कम्युनिकेशन स्किल लिखेंगे, इसके बाद आपको कॉमा देकर फिर एक और स्किल, फिर कॉमा देकर एक और स्किल, इस प्रकार से आपको भरना है, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि is any of your relative a current employee of Aditya Birla group, यानी कि Aditya Birla group में आपका कोई रिलेटिव वर्क करता है, करता है तो यस, नहीं करता है तो नो पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर I have read and accept the terms and और टर्म्स ऑफ यूज, इसके बाद इस पर टिक करके आप सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो आप इस वैकेंसी के लिए सक्सेसफुली अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो अप्लाई करने का प्रोसेस जो है बिल्कुल सिंपल है, आपको इसी प्रकार से इसमें अप्लाई करना है।
सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसमें कोई भी असेसमेंट नहीं होगा, डायरेक्ट आपका इसमें Online Interview के माध्यम से आपको इसमें सिलेक्शन देखने को मिलेगा। Online Interview में आपके दो राउंड होंगे, एचआर और टेक्निकल राउंड, ठीक है, और आपका इसमें ग्रुप डिस्कशन भी हो सकता है। तो इस प्रकार से आपको इसमें अप्लाई करना है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। जो भी स्टूडेंट अपना Diploma इंजीनियर ट्रेनिंग का जो पोजीशन होता है, ट्रेनिंग अगर आपने ट्वेल्व मंथ कहीं भी वर्क किया है या अप्रेंटिसशिप करके रखे हैं, मिनिमम वन ईयर एक्सपीरियंस है, तब भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर उन्होंने फ्रेशर मेंशन नहीं कर रखा है, लेकिन हम सजेशन यही देंगे कि अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट है तब भी आप इसमें जरूर से अप्लाई करिएगा, क्योंकि प्राइवेट कंपनी है, कोई इसमें फिक्स नहीं होता है कि एक्सपीरियंस वालों को ही लेंगे। आपके पास, आपके पास जो है उनकी तरफ से मेल आ जाएगा तो आप इसमें सेलेक्ट भी हो सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में केवल इतना ही। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, अप्लाई जरूर कर दीजिएगा। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इस वैकेंसी के रिगार्डिंग आगे जॉब डेट आएगा, मतलब कि कौन सा स्टूडेंट सेलेक्ट हुआ, क्या इसमें Interview में क्वेश्चन पूछे गए, असेसमेंट का डेट कब आया, सारा प्रोसेस आपको जो है वो टेलीग्राम पर अपडेट मिलता रहेगा। तो टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लेना।